नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। असल में शेयर मार्केट आजकल एक कॉमन चीज़ बन चुकी है और आम आदमी की पहुंच के अंदर ये हो चुका है। लेकिन क्या शेयर मार्केट के अंदर पैसा इन्वेस्ट करना एक सही बात है? हालांकि इन्वेस्ट करना सही बात है क्योंकि सरकार भी इसको प्रोत्साहन देती है, लेकिन क्या बिना नॉलेज के इसको इस्तेमाल करना सही है? और जब आपको नॉलेज नहीं होती है फिर आप किसी की सहायता लेना चाहते हैं कहीं भी पैसा अपना निवेश करने के लिए, तो जो व्यक्ति आपको पैसा निवेश करने की सलाह देता है या फिर आपको इन्फ्लुएंस करता है उसी को बोला जाता है फिनफ्लुएंसर। फिनफ्लुएंसर की सलाह से बिल्कुल ना करें शेयर मार्केट में निवेश, ऐसा कहा गया है भारत की वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman जी के द्वारा। इसीलिए ये हमारा आज का सेशन बन जाता है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण। आप बिल्कुल निवेश करें। जब कोई व्यक्ति अपने जीवन में मेहनत से पैसा कमाता है और फ्रॉड उसके साथ होता है तो दुख उस व्यक्ति को भी होता है और सरकार को भी इससे चिंता होती है। तो न्यूज़ निकल कर आती है, Nirmala Sitharaman note caution against finfluencers. Finfluencer कौन है? जो फाइनेंशियली आपको इन्फ्लुएंस करता है। इन्फ्लुएंस यानी कि आपको प्रभावित करता है, इमोशनली आपको बताता है कि आप कहाँ निवेश कर सकते हैं और आप उसकी व्यक्ति की सलाह पर निवेश करते हैं, वही है फिनफ्लुएंसर। जैसे कि हम आपको एजुकेशन से जुड़ी हुई जानकारियां प्रदान करते हैं तो इसके अंदर अगर फिन की जगह एजू लगा दिया जाए इसके आगे, तो एजुफ्लुएंसर्स जो है ऐसे व्यक्तियों को बोला जाता है जो शिक्षा के क्षेत्र में प्रेरित करते हैं और जो finance के क्षेत्र में प्रेरित करने वाले लोग हैं उनको फिनफ्लुएंसर्स बोला जाता है। Finfluencers ponzi apps on F M's radars. Financial हमारी जो finance मिनिस्ट्री है या फिर कहें कि finance मिनिस्ट्री जो है वित्त मंत्रालय है हमारा, उसकी रडार पर यानी कि उसकी नज़र जो है पूरी तरह से गड़ी हुई है किन किन लोगों पर। एक तो हैं फिनफ्लुएंसर्स और दूसरे हैं पॉन्जी ऐप्स। पॉन्जी ऐप्स कौन से होते हैं? जो लोग आपको बताते हैं कि आप यदि सौ रुपये जमा करते हैं तो अगले दिन आपको एक सौ पच्चीस रुपये मिल जाते हैं और आपको एक सौ पच्चीस रुपये देने के बाद कहा जाता है कि चार और लोगों को आप अपने साथ जोड़िए, आप चार लोगों से और एक सौ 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 रुपये जमा करते हैं और इसी प्रकार से ये चेन चलती जाती है जिसका कोई अंत नहीं होता। इन्हीं को बोला जाता है पॉन्जी स्कीम्स। तो इनके ऊपर फाइनेंशियल मिनिस्ट्री की अच्छी खासी नज़र फिलहाल बनी हुई है। वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman ने सोशल मीडिया पर इन्फ्लुएंसर्स की बातों में आकर निवेश करने वाले लोगों को एक बड़ी सलाह दी है। असल में आप सोशल मीडिया के ऊपर तमाम माध्यम से देख सकते हैं। यदि कोई, कोई आप एक अनऑथराइज्ड एप्लीकेशन भी अपने फ़ोन के अंदर डाउनलोड कर लेते हैं तो आपको शायद एक पॉप अप मैसेज वहां से दिखाई देगा कि आप कहां पर किस क्षेत्र के अंदर या फिर किस कंपनी में आप आज एक रुपया निवेश करेंगे और कल को आप दो रुपया लेकर वहां से निकल सकते हैं। इस प्रकार से इन्फ्लुएंस किया जाता है एप्लीकेशंस के माध्यम से।
हाल ही में सीतारमन ने कहा है कि finance पर अपनी राय देने वाले इन्फ्लुएंसर्स यानी कि फिनफ्लुएंसर्स की सलाह मानने से पहले सावधानी बरतने की ज़रूरत है। यह बात उन्होंने बंगलुरु में थिंकर्स फोरम के प्रोग्राम के दौरान कही थी। न्यूज़ अलर्ट जो आया था वो आया था many of the financial apps are Ponzi. तमाम जो फाइनेंशियल ऐप्स काम कर रही हैं आपके प्ले स्टोर के ऊपर वो हैं ponzi scheme. Are working with we are working with ministry of information technology, हमारी जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाला मंत्रालय है उसके साथ और आरबीआई के साथ मिलकर जो वित्त मंत्रालय है वो काम कर रहा है जिससे कि इस प्रकार के लोगों को रोका जा सके। फिनफ्लुएंस कौन है? फिनफ्लुएंसर्स आप पूरी तरह से समझ गए होंगे। किसी भी सलाह का काउंटर चेक बेहद ज़रूरी है। सीतारमन ने कहा दस में से तीन चार लोग सही सलाह देने वाले होते हैं तो छः सात ऐसे भी हैं जो किसी और से प्रभावित होकर या किसी और की बातों में आकर निवेश को सलाह ले, निवेश को लेकर सलाह दे देते हैं। किसी और व्यक्ति की, जैसे कि किसी कंपनी ने किसी व्यक्ति को कहा कि आप शेयर को खरीदवाइए, चाहे फ़ायदा हो व्यक्ति का या नुकसान हो, और एक ऐसा व्यक्ति जो सलाह देता है लोगों को और उसकी सलाह कई लोग मानते हैं, तो वो दूसरे व्यक्ति से पैसा ले लेता है, लेकिन किसी दूसरे का पैसा जो है डूब जाता है। ऐसे काफ़ी उदाहरण आपको फ़िलहाल मार्केट के अंदर देखने को मिल सकते हैं। सोशल मीडिया पर ज्ञान देने वाले फिनफ्लुएंसर्स की बातों में ना आने की सलाह देते हुए सीतारमन ने कहा, अपनी मेहनत की कमाई सुरक्षित रखने के लिए कोई भी कदम उठाने से पहले कई सवाल पूछने चाहिए, जांच करनी चाहिए। यह भी कहा गया कि ऐसे ऐप्स की भरमार हो गई है जो निवेशकों को अवास्तविक वित्तीय रिटर्न का वादा करते हैं, ऐसा रिटर्न का वादा करते हैं जो कि पॉसिबल ही नहीं हो सकता है शेयर मार्केट के अंदर, और वे पूंजी योजनाओं से ज़्यादा कुछ नहीं होता। पूंजी स्कीम एक निवेश धोखाधड़ी है जहां मौजूदा निवेशकों को नए निवेशकों द्वारा किए गए निवेश से भुगतान किया जाता है। जैसा कि हमने पॉन्जी स्कीम्स के बारे में बात की कि कोई नया व्यक्ति यदि आता है जिससे कहा जाता है कि सौ रुपये आप जमा कीजिए, आपको एक सौ पच्चीस रुपये मिलेंगे, तो पिछले जो कई लोगों के से इन्होंने पैसा जमा किया हुआ होगा एक के बाद एक, इन पिछले वालों के पैसे से इसको सौ रुपये का भुगतान कर दिया जाएगा और अपने साथ ये व्यक्ति भी कई सारे लोगों को लेकर आएगा। जो पैसा इस व्यक्ति से सौ रुपये लिए गए होंगे या फिर इसके साथ जो तमाम इकट्ठे हुए होंगे उनसे सौ सौ रुपये लिए होंगे, उससे नीचे वालों को कुछ ना कुछ दिया जाएगा और भी तमाम लोग जोड़ लिए जाएंगे। यही जो है पोंजी स्कीम या फिर चेन सिस्टम इसको बोला जाता है। लेकिन इसके अंदर ना तो किसी प्रकार का कोई मैन्युफैक्चरिंग होती है, ना कोई प्रोडक्शन होता है, ना ही कोई सर्विस प्रोवाइड की जाती है। मतलब कमाई जो है वो सिर्फ ऊपर वाले लोगों से होती रहती है, नीचे लोग जुड़ते रहते हैं। इस प्रकार से इसका कमाई का माध्यम होता है और एक ऐसी चेन बन जाती है जो लंबे समय तक चलती रहती है और अंत में आकर जब ये कंपनियां बंद होती हैं तो लोगों को धोखे के अलावा कुछ और नहीं मिल पाता है। ऐसे ऐप भी आ रहे हैं जो लोगों तक पहुंच रहे हैं और कह रहे हैं कि हम यह कर सकते हैं, हम वो कर सकते हैं, आपका पैसा आपको इतना दिलाएगा। इसमें से कई ऐप पहुंची हैं इस जिस पर हम संबंधित मंत्रालय, ये जो इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय है और भारतीय रिजर्व बैंक के साथ मिलकर काम कर रहे हैं, जो उन पर पहले की तरह शिकंजा कस रहा है। फाइनेंसियल लिटरेसी क्या होता है असल में? फाइनेंसियल लिटरेसी यानी कि आपको finance के बारे में जानकारी हो। सिर्फ यहाँ एजुकेशन की बात ना चलकर बस लिटरेसी की बात चल रही है। लिटरेसी का यहाँ मतलब सिर्फ इतना है कि जो कॉमन टर्म्स हैं finance से जुड़े हुए, क्या आपको वो आते हैं? क्या आप जानते हैं कि शेयर क्या होता है कंपनी के अंदर, कंपनी का प्रॉफिट किस प्रकार से डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, डिविडेंड क्या होता है शेयर मार्केट के अंदर, या फिर कहें कंपनी के अंदर फाइनेंशियल स्थितियाँ कैसी होती हैं, लायबिलिटीज़ क्या हैं कंपनियाँ की, असेट्स क्या हैं कंपनी के, या फिर कहें कि क्या आपको बैलेंस शीट देखना आता है, profit and loss and trading account देखना आता है क्या, क्या आपको नेट प्रॉफिट, ग्रॉस प्रॉफिट और तमाम तरह के जो प्रॉफिट हैं उनके बारे में पता है, फाइनेंशियल लीवरेज के बारे में जानकारी है। ये बेसिक टर्म्स किन लोगों को आते हैं? जिन लोगों को ये आती हैं स्किल्स, वो लोग आकलन कर सकते हैं, सही से आकलन कर सकते हैं किसी भी कंपनी का शेयर मार्केट के अंदर ग्रोथ होना या फिर उसका डाउनफॉल होने का एक अंदाज़ा लगाया जा सकता है। लेकिन लिटरेसी ना होने के कारण तमाम लोग जो हैं वो इन्वेस्ट करते हैं और मार्केट के अंदर जब अफवाह फैलती हैं, जैसा कि अडानी के केस में हमने देखा था, अडानी के बारे में अफवाह फैली थी और पूरा का पूरा मार्केट जो है वो डाउन हो गया था, जिससे भारी मात्रा में नुकसान शेयर होल्डर्स को उठाना पड़ा था। एक सर्वे कराया गया है S&P सर्वे के द्वारा, more than 75% of Indian adults, जो भारतीय युवा हैं उनमें से 75% से ज़्यादा कोई ठीक ठाक जानकारी बेसिक प्रिंसिपल्स की भी नहीं रखते हैं। कौन से बेसिक प्रिंसिपल्स? फाइनेंशियल यानी कि वित्त से जुड़े हुए जो बेसिक प्रिंसिपल्स हैं उनकी जानकारी तक लोगों को नहीं है, 75% युवाओं को नहीं है। It's even worse when it comes to women. औरतों को जब बात की जाती है तो 80% से ज़्यादा महिलाएँ ऐसी हैं जिनको कि फाइनेंशियली वो इलिटरेट हैं, फाइनेंशियल finance की कोई जानकारी उनको नहीं है। तो इसके चलते बड़ी मात्रा में नुकसान देखने को मिलता है। 40% Indians experienced financial fraud in last 3 years. जो नुकसान होते हैं वो कुछ इस प्रकार से न्यूज़ के माध्यम से छपते हैं कि लगभग 42% इंडियंस ऐसे हैं जिन्होंने पिछले 3 सालों में फाइनेंशियल फ्रॉड किसी ना किसी प्रकार का झेला है। आपसे किसी ने पैसा लिया हो, आपसे किसी ने पैसा मंगाया हो, आपके अकाउंट में से पैसा काटा हो, इस प्रकार के फाइनेंशियल फ्रॉड जो हैं वो देखने को मिलते हैं। फिलहाल की अगर बात करें तो लगभग 60,414 करोड़ रुपए का जो फ्रॉड है वो 2021-22 के अंदर देखने को मिला था। The bank frauds have resulted in India losing last rupees hundred crore every day over past seven years. पिछले 7 सालों से लगभग 100 करोड़ रुपया डेली किसी ना किसी माध्यम से लोगों से ठगा जा रहा है। जब ये ठगा जा रहा है तो इसका उपाय क्या है? इसका उपाय होता है फाइनेंसियल लिटरेसी। लोगों को जानकारी हो, जागरूकता हो, और आज का ये सेशन जो है हमारा वो जागरूकता पैदा करने के ही उद्देश्य से आपके साथ साझा किया जा रहा है। SEBI working on guidelines सरकार जो है वो कुछ कर रही है या नहीं कर रही है इसकी तो बात नहीं पता, लेकिन जो सेबी है, securities and exchange board of India, securities exchange board of India जो है वो कर रहा है इसके ऊपर काम। सेबी जो है एक ऐसी संस्था है जो कि भारत के अंदर शेयर मार्केट को रेगुलेट करती है, इसके नियमों आदि को संचालित करती है। इसी के अंदर आपने एक केस देखा था जो कि आपके साथ हमने साझा किया था आज से लगभग एक महीना पहले, जिसमें बताया गया था कि शेयर मार्केट से अरशद वारसी और उनकी वाइफ जो हैं दोनों को ही बैन कर दिया गया था। इनका मामला हुआ था पंप और डंप केस को लेकर। पंप और डंप केस के अंदर एक फाइनेंशियल investor ने इन्हें सलाह दी थी कि आप किसी कंपनी में इन्वेस्ट कर दीजिए, और सेम फाइनेंशियल investor ने दूसरे लोगों को सलाह दी थी एक वीडियो के माध्यम से कि आप इसके शेयर खरीद लीजिए। शेयर खरीदने के बाद जब शेयर के प्राइस बढ़ गए तब अरशद वारसी जो हैं वो शेयर का पैसा बेचकर, ऊंचे दामों पर बेचकर ये और इनकी वाइफ जो है शेयर मार्केट से निकल गई थी, जिसके चलते अन्य जो लोग थे, अन्य जो लोग इन्फ्लुएंस हुए थे, उनको नुकसान झेलना पड़ा था। तो ये एक काफ़ी बड़ा एक उदाहरण है जो कि सामने आया था इस प्रकार के जो फिनफ्लुएंसर्स के द्वारा कार्य किए जाते हैं उनको लेकर। Centre issues new rules for influencers up to rupees पचास lakh fine if not followed. लगभग पचास लाख रुपए तक का फाइन जो है वो लगाया जाएगा अगर नियम नहीं बनाए जाएं। लेकिन वित्त मंत्री से जब पूछा गया कि क्या आप कोई ऐसे नियम कानून या फिर कोई रेगुलेटरी अथॉरिटी बनाने वाले हैं फिनफ्लुएंसर्स को लेकर, तो फिनफ्लुएंसर्स को लेकर तो बताया गया कि अभी तक कुछ नियमन नहीं किया जा रहा है इनका, लेकिन पॉन्जी ऐप जो काम कर रहे हैं, पॉन्जी ऐप्स के ऊपर काम चल रहे हैं जिससे कि उनको बीच में ही रोका जा सके, क्लैंप डाउन किया जा सके। फिनफ्लुएंसर्स के ऊपर भी जल्द ही कार्यवाही की उम्मीद है कि हो जाएगी, क्योंकि नज़र जो है वो फाइनेंशियल मिनिस्ट्री की बनी हुई है। क्या अन्य देशों के अंदर इस प्रकार की रेगुलेशंस हैं? तो ऑस्ट्रेलिया के अंदर यदि कोई व्यक्ति बिना लाइसेंस के ऐसे काम करता है, मतलब लोगों को फाइनेंशियली इन्फ्लुएंस करने का काम करता है या फिर वो फिनफ्लुएंसर है, तो उसको लगभग पाँच साल तक की सज़ा जेल की हो सकती है। लाइसेंस वहाँ पर लेना अनिवार्य है ऑस्ट्रेलिया के अंदर। और इसी प्रकार की व्यवस्था है सिंगापुर और चाइना के अंदर। Regulations also have guidelines for finfluencers. कि फिनफ्लुएंसर्स के लिए इन देशों के अंदर अच्छी खासी गाइडलाइंस पहले से ही बनी हुई हैं। उम्मीद है साथियों पूरा सेशन आपको पसंद आया हो, अच्छा लगा हो। वीडियो को लाइक करना, अपने साथियों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। कमेंट के माध्यम से अपनी राय जरूर रखें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।